Hello everyone, true I S and P C S में आप सभी का स्वागत है। कंटिन्यू करते हैं अपनी इस Modern Indian History के इस चैप्टर की डिस्कशन को, और इस टॉपिक में हम लोग बात करेंगे, इस टॉपिक के बारे में बात करते हैं, some were hunters and gatherers. हमने झूम कल्टीवेशन और शिफ्टिंग एग्रीकल्चर के बारे में पढ़ा था कि कुछ जो ट्राइबल लोग हैं जो उड़ीसा के जंगलों में या फिर इधर उधर जो रह रहे हैं, शुरू शुरू में सब लोग जनरली ज़्यादातर हमारे देश के अंदर झूम कल्टीवेशन को प्रैक्टिस करा करते थे, स्पेशली उड़ीसा के आसपास रहने वाले ट्राइबल लोग। ठीक है, तो इसमें तो आपको कोई दिक्कत नहीं है, मैंने आपको पूरा का पूरा बता दिया था। अब ये जो हंटर गैदरर्स हैं इनके बारे में जानते हैं। अभी हंटर गैदरर्स जो हैं, आप ऐसा मत समझना कि ये प्रक्रिया तो सर, अ, जो प्री हिस्टोरिक एज से आते आते हड़प्पन सिविलाइजेशन जब आया था एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री में, ये तब ख़त्म हो गया था। नहीं, बड़े सारे रीजन्स में जो ट्राइबल ग्रुप्स जो थे, they lived by hunting animals and gathering forest produce. ठीक है, जानवरों को मार के मारना खाने के लिए और जंगलों से जो भी मिलेगा उसको गैदर करना, ठीक है, अपना गुजारा करने के लिए। वो जंगलों को एक एसेंशियल बून मानते थे, वरदान मानते, अ, मानते थे कि वो उनके सर्वाइवल को इंश्योर करने के लिए जो कुदरत है वो उनको सब कुछ दे देती है। ऐसी कम्युनिटी जो कि उड़ीसा के जंगलों में देखने को हमें मिलती है वो है खोंड। इसमें इसको याद रखना, आपके उड़ीसा पीसीएस में काम आ सकता है ये सब इन्फॉर्मेशन। ठीक है, खोंड ट्राइबल ग्रुप्स। ठीक है, they regularly went, went out on collective hunts, और उसके बाद जो जो लोग हंटिंग में गए हैं, कोई भी एक शिकार मिला, जानवर वगैरह, उसका मांस जो है, उसका जो गोश्त है वो आपस में डिवाइड कर लिया खाने के लिए। इसके अलावा they use to eat fruits, roots collected from the forest, और कुछ कुछ फ्रूट को वो कुक भी करते थे तेल की मदद से, जिसको वो एक्सट्रैक्ट करते थे जो सीड्स होते हैं साल से, साल पेड़ और महुआ से। अब महुआ क्या होता है? It is a flower जिसको खाया जाता है या फिर यूज़ करा जाता है एक, एक प्रकार की दारू बनाने के लिए। ठीक है, ट्राइबल्स के अंदर जो उनकी कम्युनिटी होती है उसमें महुआ जो ड्रिंक होती है काफ़ी पॉपुलर होती है। जैसे काइंड ऑफ, अ, दिन में हंटिंग करने के बाद रात को जब ये बॉन फायर एक्टिविटी हो रही है उसके साथ साथ खाने के साथ साथ महुआ पिया जाता है। ठीक है, हमने पढ़ा था डोंगरिया कांधा ट्राइब के बारे में उड़ीसा के अंदर। ठीक है, ये पांडानूज लीव्स लेकर जा रही हैं फॉरेस्ट टू मेक प्लेट्स। ये पांडानूज प्लेट्स क्या होती हैं? इसी को हिंदी में हम लोग बोलते हैं अर्पित पत्तल, जानते हो ना पत्तल, जो कि बड़े सारे पंडाल वगैरह में जब ज़मीन में बैठ के खाना खिलाया जाता है या पंडितों को जब भोजन कराया जाता है मयूर, तो जो ये जो सूखे पत्तियों से बने हुए जो पत्तल नहीं होते बड़े बड़े, जिन पे खाना परोसा जाता है, जैसे साउथ इंडिया के अंदर एक ट्रेडिशन होता है कि अगर हम ये साउथ इंडिया के कंटेक्स्ट में पढ़ रहे होते ना, ये पांडनूस लीव नहीं होती, पत्तल नहीं होती, ये बनाना लीव्स होती हैं वहाँ पर। अगर हम ये साउथ इंडिया में पढ़ रहे होते हैं, वो लोग केले के पत्ते में परोसते हैं। नॉर्थ इंडिया में, ईस्ट इंडिया में पत्तल यूज़ करी जाती है। इन पत्तियों को सुखाया जाता है। अभी तो ये आपको ग्रीन दिख रही है, इनके ये जो अपने सर पर लेकर जा रही हैं, इनको सुखाया जाता है। इसमें फिर एक सीके मारकर या कैसे भी धागे वगैरह कर कर, आजकल बहुत मॉडर्न भी आने लगा है, लेकिन जनरली अगर आप यूपी एमपी साइड जाओगे, बिहार साइड जाओगे, झारखंड साइड जाओगे, तो पत्तल में आपको जो आ, कोई भी है, जैसे मतलब मान लो किसी ने पूजा पाठ करवाया, हवन करवाया, या कोई पंगत है, या किसी के घर में कोई बच्चा वगैरह पैदा हुआ है, तो अगर गांव के गांव को खिलाना है जिसमें आपको हज़ारों लोगों को खिलाना है, तो पत्तल में खाना परोसा जाता है। एंड पत्तल को उसी टाइम पर फिर आराम से डिग्रेड भी करा जा सकता है, ज़मीन के अंदर फिर गाड़ दो, मतलब वो करके पूरे खाने खाने के साथ ही पन्नियाँ वगैरह हटाकर, तो एक अच्छा उससे ह्यूमस प्रोड्यूस हो जाता है, उसका डिकम्पोजिशन होकर सॉइल के अंदर, जैसे कि हाँ न्यूट्रिशियस होता है। और वही जैसे बनाना लीव्स के साथ करते हैं साउथ इंडियंस, है ना, यही वही चीज़ है। तो ये तेल निकालते थे from the seeds of sal and mahua, ठीक है। बड़ी सारी फॉरेस्ट श्रब्स भी ये लोग यूज़ करते थे हर्ब्स मेडिसिनल पर्पसेस के लिए, ठीक है। And they use to sold certain forest produce in the local markets. जो लोकल वीवर थे, कपड़े बुनने वाले, और जो लेदर वर्कर थे, वो खोंड लोगों को अप्रोच करते थे जब उनको कुछ फ्लावर्स की सप्लाई की ज़रूरत होती थी, like Kusum flowers and palash, colour वगैरह बनाने के लिए अपने कपड़ों के लिए या फिर लेदर के लिए। पलाश से एक और चीज़ बनती है, बताओ, हमने Modern Indian History में पढ़ा था इनिशियल चैप्टर में, क्या बनता है इससे बताओ? इसी के नाम पर कौन सी जगह है बिहार के अंदर? प्लासी। पलाश से क्या बनता है? जो होली के कलर्स होते हैं, ठीक है।
From where did these forest people get their supplies of rice and other grains? ये सब इनको कैसे मिलता था? जब ये गुड्स वगैरह एक्सचेंज करते थे ना लोकल मार्केट वगैरह में जाकर अपने वैल्यूएबल फॉरेस्ट प्रोडक्ट देना, तो बदले में ये उन्हीं ट्रेडर्स के पास जाते थे जो उनको चाहिए होते थे अपने ग्रेन्स या चावल जिनसे, उनको जाके फॉरेस्ट प्रोड्यूस दे दिया, उनसे चावल अनाज वगैरह ले लिया। एट अदर टाइम्स ये गुड्स खरीदते थे with small amount of earning they had. Earning कैसे आती थी इनके पास? ये कभी कभार कुछ जॉब्स करते थे गांव के अंदर, जैसे कोई किसी ना किसी प्रकार के लोड उठाना, रोड कोई बन रही है तो उसमें योगदान देना, लेबर वगैरह प्रोवाइड करना। कुछ कुछ जो ट्राइबल्स थे they use to work in the field of peasants and farmers. जब सप्लाई जो थी फॉरेस्ट प्रोड्यूस की ये कम होने लगी तो बड़े सारे ट्राइबल्स लोग एक तरीके से अनाथ हो गए, जैसे उनका सहारा खत्म हो गया हो, और वो इधर उधर भटकने लगे in search of work as labourers. हमने एक चीज पढ़ी थी मयूर, ट्राइबल्स का इस प्रकार से इधर उधर घूमना ये उनके लिए भी ठीक नहीं होता, क्योंकि ये और किसी स्किल में माहिर नहीं होते हैं एक्सेप्ट हंटिंग, गैदरिंग और जंगल से कुछ, कुछ चीज़ें कलेक्ट वगैरह करना, है ना। अब इनका बहुत मुश्किल होता है क्योंकि अगर ये काम की तलाश में बिस, बिस में अगर ये जंगलों से बाहर निकल रहे हैं, इसका मतलब इनको मेन स्ट्रीम सोसाइटी के साथ कैसे ना कैसे करके मर्ज होना पड़ेगा, या फिर एटलीस्ट वो उसकी बाउंड्री पर आके टच कर रहे हैं उनको, है ना, मेन स्ट्रीम सोसाइटी को, जिसकी वजह से अगर ये उधर काम करेंगे तो उनका इंडिजिनियस जो कल्चर होता है वो छिन जाएगा, राइट। और कभी भी, और कभी भी मोस्ट ऑफ द जो ट्राइबल्स हैं वो ये नहीं चाहते कि उनका इन, जो इंडिविजुअल कल्चर है वो छिन के ये इनको किसी मेजोरिटी ग्रुप का कल्चर अपनाना पड़े। लेकिन काम धंधे की तलाश के अंदर जा, जाते हुए, कहीं नई जगह पर काम करते हुए अपनी चीज़ें पीछे छोड़नी पड़ती हैं इंसान को, नई जगह पर जाकर नई परिस्थितियों के हिसाब से चीज़ें अपनानी पड़ती हैं। But many of them like central India के अंदर जो बायगास कम्युनिटी है, बायगास ट्राइबल ग्रुप है, they were reluctant to work for the others. उनके यहाँ ये चीज़ अच्छी नहीं मानी जाती, हर एक ट्राइबल्स के कस्टम होते हैं, वो नहीं काम करना चाहते दूसरों के लिए। Baigas saw themselves as people of the forest who could only live on the produce of the forest. उनका ये मानना है कि हम फॉरेस्ट प्रोड्यूस पे जिंदा रहेंगे, हमारी, हमारी क्या कहते हैं उसको, सेल्फ रिस्पेक्ट के बियॉन्ड है ये वाली चीज़ कि हम किसी क्या मजदूरी करें, हमारी आत्मा गवाही नहीं देगी, ऐसा बायगास कम्युनिटी का मानना होता है। कहाँ देखने को मिलेंगे आपको सेंट्रल इंडिया के अंदर? यहाँ पर देखो, मध्य प्रदेश के अंदर आपको बैगास, बंजारास एंड गोंड्स देखने को मिलेंगे। ये चीज़ आपकी कवर हुई एमपीपीएससी के लिहाज से।
क्या चीज़? हाँ यहाँ पर भी है, बायगास, मारियास एंड कॉन्ट्स। बंजारा भी आपको जैसे दो जगह पर यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, महाराष्ट्र के अंदर भी और मध्य प्रदेश के अंदर भी। बंजारास के बारे में क्वेश्चन पूछा भी था यूपीएससी ने एक बारी। ट्राइबल ग्रुप्स ऑफन, क्या क्या? अच्छा अनटचेबल्स की तरह नहीं, ये हम, ये मैंने आपको, मैं बता रहा हूँ, मैंने आपको सोसाइटी में ये पढ़ाया था, जो सोसाइटी के आप डिस्कशंस देखना, अगर ये मेन स्ट्रीम सोसाइटी के साथ अगर मर्ज होने के लिए मान जाते थे और बहुत ज़्यादा टाइम अगर बीत गया है तो ये एक चीज़ को अडॉप्ट कर लेते कर लेते थे, याद है? वेरी गुड मयूर। संस्कृताइजेशन, संस्कृताइजेशन के मतलब आ, का मतलब क्या होता है? जैसे मतलब मान लो ईशा आप किसी नई जगह, मतलब ये ट्राइबल ग्रुप है, वो मेन स्ट्रीम सोसाइटी के साथ मर्ज हो रहे हैं, अब वो लेबर वगैरह की तरह काम कर रहे हैं, तो कुछ लोग हैं उनको अछूत तो मानेंगे, अनटचेबल तो मानेंगे। हो सकता है किसी रीजन में कुछ लोग माने, हो सकता है। अब ऐसा कोई थंब रूल नहीं है कि भैया कोई मेरे लिए काम कर रहा है तो मैं उसे अछूत ही मानूंगा, नहीं यार, ऐसा तो कोई ज़रूरी नहीं है। लेकिन जिन जिन रीजन्स में माना गया ना, तो इंसान अपनी डिग्निटी के भैया मैं क्यों सफ़र कर रहा हूँ, क्या दिक्कत है इन लोगों को, मेरा इन लोगों को शायद से ये लगता है कि मेरा सरनेम ऐसा है या मेरा रंग रूप ऐसा है, यही दिक्कत है ना। लेकिन मेन बात मेरे सरनेम के बेसिस पर है। तो दो चीज़ें होंगी, मैं ये रीजन छोड़ के दूसरे रीजन जाता हूँ, और अगर मेरा सरनेम ऐसा है कि जिसकी वजह से मुझे अनटचेबल ट्रीट करा जा रहा है, तो मैं या तो कोई क्षत्रिय का सरनेम या ब्राह्मण का सरनेम अडॉप्ट कर लूँगा। मैंने बहुत डिटेल में पढ़ाया था मयूर आपको, है ना, एक दो क्ला एक दो क्लासेस ली थी हमने उसके बारे में, हमने पूरा का पूरा चैप्टर डिस्कस करा था उसके ऊपर, और मैं आपको बोल भी रहा था कि ये अभी हम इसलिए ख़त्म कर रहे हैं कि आने वाले लेक्चर जो फ्यूचर में हमारे होंगे उसमें काम आएगा, तो ये प्रोसेस उसके लिए इंपॉर्टेंट है। तो ईशा वो लेक्चर ज़रूर देखना सोसाइटी वाले, उसमें आपको पूरा का पूरा फंडा पता लगेगा कि ट्राइबल्स लोगों के साथ अनटचेबिलिटी किन किन कंटेक्स्ट में प्रैक्टिस होती है, और जब उनकी कम्युनिटी एक सेटल्ड कम्युनिटी होने लग जाती है। सेटल्ड कम्युनिटी कैसे? क्या आप सबके क्लासरूम्स में कोई भी एसटी नहीं था क्या, शेड्यूल्ड ट्राइब? बताओ, जिस भी स्कूल कॉलेज से आए हो, होते हैं ना ऐसे। अब ये ट्राइबल्स कौन है? शेड्यूल्ड ट्राइब्स फॉरेस्ट पीपल रहे होंगे पास्ट में, शाइनी है ना, ट्राइबल लोग रहे होंगे। लेकिन अब ये हमारे स्कूल में, हमारे क्लासरूम वगैरह में साथ बैठे हुए, इसका मतलब ये मेन स्ट्रीम के साथ मर्ज हुए हैं या करवाए गए हैं। अगर इनके साथ अनटचेबिलिटी प्रैक्टिस होती है, शहरों में ये चीज़ पता नहीं लगती लेकिन गांव वगैरह में बहुत चीज़ें पता लगती है। अगर ये अनटचेबिलिटी प्रैक्टिस होती है इनके साथ, तो they will go blindly for this process of Sanskritization. इसमें क्या होता है ईशा, आप बॉर्न नहीं हुए होते हो हायर कास्ट में, लेकिन जैसे याद है मेडिवल इंडिया में दंती दुर्ग ने जो हिरण्यगर्भ प्रोसेस करवाया था अपना, अपने स्टेटस को रेज करने के लिए, ये कुछ ऐसे ही प्रोसेस है। कोई हवन कीर्तन वगैरह नहीं होगा। आप आप देखो एक बार बताओ, मैं दिल्ली छोड़ दूँ कल को, मैं दिल्ली में रहता हूँ जैसे, और किसी दूसरे स्टेट चले जाऊँ, दूसरे मुझे क्या जाने कि मैं Deepank Dubey हूँ, कुछ भी नाम रख लूँ मैं, दीपांग अग्निहोत्री रख लूँ, दीपांग शर्मा रख लूँ, कुछ भी रख लूँ। हम्म। हाँ, गवर्नमेंट आइडेंटिटी वैसे भी नहीं होती, कार्ड्स वगैरह कुछ भी नहीं बनेंगे, क्योंकि जब ये अधिकारियों के पास जाकर बनवाएँगे ना अपने, तो कुछ भी बता दो, कोई भी लिखवा दो। लोग ये भी करते हैं एक एक जनरेशन के बाद आप, जैसे अगर आप रूरल एरियाज़ के बारे में आप में से शायद से कम लोग जानते होंगे, मतलब आप गाँव वगैरह के बारे में जानते होंगे, लेकिन गाँव में ग्राउंड लेवल पे क्या चलता है इसके बारे में आपको अनुमान नहीं होगा। मैं आपको बताता हूँ, बड़े सारे एमपी और यूपी में, बिहार में, झारखंड में, छत्तीसगढ़ में, उड़ीसा में, यहाँ पर लोग पता है क्या करने लगे हैं। एक जनरेशन जिसको पूरी जनरेशन जानती है, गाँव के आसपास सारे लोग सारे लोग जानते हैं उस जनरेशन को, ये धीरे धीरे करके अगली जनरेशन जो है वो सिटीज़ में आने लगती है। अब आपको पता है कि हमारे देश में एक रूल होता है, आप अपना नाम वगैरह चेंज करवा सकते हो, फ्रेश आधार कार्ड वगैरह बनवा कर, आप जब मर्जी, मतलब माँ बाप ने नाम रखा था, भाई मुझे नहीं चाहिए वो नाम, हाँ हाँ बिल्कुल, आप अपना नाम किसी भी उम्र के अंदर चेंज करवा लो, कोई टेंशन नहीं है। अक्षय कुमार का नाम अक्षय कुमार थोड़ी है ना, राजीव भाटिया नाम है उसका असली। तो आप अपना नाम चेंज करवा सकते हो। अब नाम चेंज करवाने के साथ साथ जब नए डॉक्यूमेंट्स बनते हैं ना, ये जनरेशन अब शहरों में पहुँच गई, शहर में कोई जानता नहीं है। अब यहाँ के लोग क्या करने लगे, ये अपना सरनेम ही चेंज करवा लेते हैं, ताकि अभी तक ये मान लो कि अगर इनको गाँव में लोग ट्रीट कर रहे थे टिपिकली हिंदी का शब्द मैं बोलूँ तो चमार, अब लेकिन ये अपने नाम के आगे दुबे, शर्मा, मिश्रा, अग, अ, क्या कहते हैं, ठाकुर, ये सब लिखवा लेते हैं, ताकि सोसाइटी में इनका स्टैंडर्ड रेज हो जाए और फिर कोई इस प्रक्रिया से देखे ना देखे ना। और ये जानते हैं कि अभी भी हिंदुस्तान के अंदर ये कास्ट वास्ट के फैक्टर चलते ही हैं शादी ब्याह वगैरह के लिए। अब शहर में जाकर अच्छी डिग्निटी वाली लाइफ बितानी है तो सरनेम चेंज करवाने के साथ साथ क्यों ना सोशल स्टेटस भी अपना रेज कर लिया जाए। ये भी होने लगा है। मतलब क्या क्या कह रहे हो ईशा? क्यों बनेंगे जनरल कास्ट वाले S S C S T क्यों बनेंगे? मतलब संस्कृताइजेशन में हमेशा ये होता है, क्या लेना होगा, रिजर्वेशन लेना होगा, रिजर्वेशन के लिए कह रहे हो। <laughs> अलाउड नहीं, आप, अरे आप एस टी एस सी थोड़ी ना एकदम से मतलब वो बन जाओगे। देखो क्या होता है कि आप सिर्फ रिजर्वेशन लेने के लिए ना, आप ये किसी से भी पूछ लेना, कभी भी रिजर्वेशन पाने के लिए ना कोई भी, कोई भी व्यक्ति अपना समाज के अंदर जो दायरा है वो कम नहीं करेगा। आपको रिजर्वेशन तो मिल जाएगा, लेकिन ईशा इस बर्डन के साथ रहना बहुत मुश्किल होता है। उन लोगों से पूछो जाकर कि ज़िंदगी भर आपको एक कहा जाए ये तो चमार की बेटी है, इससे हम शादी नहीं करेंगे, होगी आई एस अपने घर में होगी, चमार है। लेकिन कास्ट एक बहुत बड़ा फैक्टर है हमारे देश में आज भी। अगर नहीं होता ना तो शादी वगैरह में ऐसे ही ना इतना ऐसे, हाँ वो अलग बात है कि अब देखो ग्रेड ए की जो सर्विसेज वगैरह होती हैं उसमें आराम से कोई भी शादी वगैरह करने को लबासना में कैसी भी शक्लें हो कुछ भी हो, कोई मैट, मतलब कैसी भी कास्ट हो कैसी भी शक्लें हो, कोई मायने नहीं करता। वहाँ पर ये देखा जाता है कि भैया बहू और, और जो दूल्हा है वो ऑफिसर बनकर आ रहे हैं तो ठीक है भाई इनकी शादी हो जानी चाहिए। लेकिन आज भी जाकर अगर सुंदर से सुंदर बंदी अगर अप्रोच करे शादी के लिए, अरेंज मैरिज की बात चल रही हो, तो एक बारी कास्ट सरनेम ये वाले फैक्टर अच्छे से अच्छे परिवार के अंदर आज भी आते हैं, इसको कोई डिनाई नहीं कर सकता। बताओ गलत बोल रहा हूँ तो मैं? इंडिया के अंदर कास्ट आज भी एक डोमिनेंट फैक्टर है। ये भी बात है ना, रिजर्वेशन मिल गया तो क्या सबके बच्चे I S I P S की तैयारी कर रहे हैं, कॉलेज सबको जाना है? रिजर्वेशन किन किन चीज़ों में पालोगे? रिजर्वेशन से तो कुछ ऐसा तो है नहीं कि प्रधानमंत्री बन जाओगे या पायलट बना दिया जाएगा। रिजर्वेशन में भी तो ये है ना कि भाई रिजर्वेशन का मतलब ये थोड़ी ना कि सर्टिफिकेट बनवा लिया तो क्या ही फायदा मिल जाएगा उससे। आपका उस फील्ड में इंटरेस्ट भी तो होना चाहिए जहाँ से रिजर्वेशन में एप्लीकेबल है। ऐसा तो है नहीं कि आपको क्या कहते हैं आप कम सीटें ले आओ, आप अपने एरिया से खड़े हो जाओ और आपको एक सीट के अंदर भी प्रधानमंत्री बना दिया जाएगा। रिजर्वेशन का कोई ऐसा लाभ तो है नहीं, तो क्यों अपनी डिग्निटी कम करके जीना? तो लोगों को ये लगता है। फिर अच्छा वाला आप कभी घर पे पूछ के देखना ईशा जी वाली बात कि पापा हम यार मतलब बनवा लें एस टी एस सी का सर्टिफिकेट ज़रा। ट्राइबल ग्रुप्स जो है they often needed to buy and sell in order in order to able to get the goods जो कि लोकेलिटी में प्रोड्यूस नहीं होते थे। तो वो ऑब्वियस ही बात है। यहाँ पर एक कंसेप्ट आपको देखने को मिलता है शुरू से, याद है? वैसे तो मेडिवल और एंशिएंट से ही पढ़ते हैं इनको, हार्ट्स का concept, weekly market, daily market, है ना। This led to the dependence on the traders and money lenders. यानी कि धीरे धीरे करके ये जो पूरा का पूरा पैराग्राफ है आपको किस तरफ लेकर जा रहा है? ट्राइबल लोग जिन जंगलों में रहते थे वो जंगल की फॉरेस्ट प्रोड्यूस या तो कम होने लग गए या उनसे जब जंगल छिनने लग गए अंग्रेज़ों के द्वारा। ठीक है, ये Modern Indian History के हम कंटेक्स्ट में पढ़ रहे हैं, हालांकि आपको थोड़ा सा ऐसा लग रहा होगा कि ये कंटेम्प्रेरी और वैसी कोई चीज़ है, लेकिन यहीं से एक वो प्रक्रिया स्टार्ट हो गई थी जब ट्राइबल्स ने जंगल छोड़कर मेन स्ट्रीम सोसाइटी में मर्ज होना शुरू कर दिया था। तो हुआ क्या था उस टाइम पर, इनकी डिपेंडेंस बढ़ गई थी काफ़ी ज़्यादा ट्रेडर्स और मनी लेंडर्स के ऊपर, क्योंकि उसके, उनके लिए काम करना है। अब वो जो फॉरेस्ट प्रोड्यूस हैं वो लाते थे, लेकिन इनको और भी तो गुड्स की आवश्यकता है। और फिर इनको जब पता लगा कि देखो सोसाइटी में एक चीज़ के बिना गुजारा है ही नहीं, अगर हमें कुछ बाय या सेल करना है तो उसके लिए we need money, हमें पैसा तो चाहिए ही चाहिए। अब पैसा ये जानते थे कि देखो जंगल में रहकर कोई पैसा तो कमा ही नहीं जा सकता, तो हमें किसी ना किसी के लिए काम करना पड़ेगा। अब काम जब करने जाएँगे तो ऐसा तो है नहीं कि काम मांगने गए इनको बोला जाएगा अरे आप जंगल से आए हो, वेरी गुड, हम आपको यूपीएससी के एग्जाम में बिना एग्जाम क्लियर करे आईएएस बना दे रहे हैं। अब इनको करनी पड़ती थी छोटे तबके की नौकरी, मजदूरी, जिसकी वजह से कभी कभार इनके खिलाफ डिसमिशन भी होती थी, ठीक है। लेकिन ये बेचारे मजबूर इसलिए थे because they need money, they need, they needed money to buy certain goods and services. Services भी छोड़ो, गुड्स तो चाहिए ही थे। Traders came around with things for sale, और ये गुड्स जो है इनको हायर प्राइजेस पे बेचते थे। मनी लेंडर्स एंड ट्राइबल लोगों को लोन भी दे देते थे। और इन लोन को हुआ क्या, जब ये लोन इनको दिया गया तो ट्राइबल्स के ऊपर एक, उनके सर के ऊपर ये तलवार लटकाई गई that they need to meet their demands in cash, और जितना वो अर्न करते थे वो इनको देने में निकल जाता था। तब इनको समझ में आया यार ये ना इतना कमाने से नहीं होगा, ये तो जितना हो उतना बेटर है। तो अब ये हल्के फुल्के जो जंगलों में कुछ ना कुछ कलेक्शन करने की, गैदरिंग करने की सोचते भी थे ना, तो ये जंगलों से दूर होते चले गए इस ट्रैप की वजह से, और ये एग्रीकल्चरल सोसाइटीज में मर्ज होना शुरू कर गए। और ये मयूर यही, यही एंगल हमने पढ़ा था संस्कृत, संस्कृताइजेशन का जब बेस हमने बनाया था इंडियन सोसाइटी वाली बुक के अंदर सोशियोलॉजी में, तब हमने यही पढ़ा था, है ना, कि फॉरेस्ट ऐसी दूर होते, इनकी ज़िंदगी से दूर होते चले गए, बेचारे फंस गए ट्रैप में। अब इनको सब समझ में आ गया कि भाई कमाना है, अब बार बार जंगल जाके तो कमाई कुछ होनी नहीं है, उससे इतना प्रोड्यूस आना नहीं है। तो मेन स्ट्रीम सोसाइटी जिसको एग्रीकल्चरल सोसाइटीज़ बोलते हैं, हमारी सोसाइटीज़ को एग्रीकल्चरल सोसाइटीज़ बोलते हैं, उनमें जाके मर्ज होने लग गए कि दिन में ये काम कर लेंगे, दोपहर में ये काम कर लेंगे, शाम को ये काम कर लेंगे, तीन जगह से दो जगह से दिहाड़ी मिलेगी, कर्जा भी चुकता होगा और पैसों से जाकर बाजार में कुछ कुछ खरीद सकते हैं। अब सिर्फ बात लोन की नहीं थी, ब्याज की तलवार भी इनके ऊपर लटकती थी, but the interest charge on the loans was usually very high. So for the tribals, इनके लिए मार्केट और कॉमर्स का मतलब ये था कर्जे के अंदर आना और अल्टीमेटली पॉवर्टी वाली लाइफ बिताना।
तो इसलिए इन्होंने मनी लेंडर्स और ट्रेडर्स को भी ईविल आउटसाइडर कंसिडर करा, क्योंकि इन्होंने यह माना हम आज जो भी जिस परिस्थितियों से गुजर रहे हैं, जो भी मतलब अपनी ज़िंदगी में लड़ रहे हैं, जो हम हमारी मिजरी के पीछे, पूरी की पूरी अनफॉर्चुनेट सिचुएशंस के पीछे ये ट्रेडर्स और मनी लेंडर्स ही रिस्पॉन्सिबल है, जिन्होंने हमें फंसाया और हमारे खुद के जंगलों में हम अच्छा खासा जो प्रोड्यूस जो करते थे, गैदर जो करते थे फॉरेस्ट प्रोड्यूस को, उसको जो लाकर बेचते थे, उस प्रक्रिया से हमें दूर करके हमें फंसा दिया गया लोन के चक्कर में, इंटरेस्ट के चक्कर में। कोई कोई ग्रुप्स एनिमल हर्डिंग भी करते थे। बड़े सारे जो ट्राइबल ग्रुप्स हैं, they lived by herding and rearing animals, kind of आप कह सकते हो एनिमल हस्बेंड्री। गाय, भैंस, भेड़, बकरियों को चरवा कर लेकर जाना, चरवाने से ये होता है कि आपको अच्छे बॉडी प्रोडक्ट्स उनके प्राप्त होंगे, दूध, अंडे वगैरह या जो भी है। मुर्गियाँ तो हालांकि कम ही रखते थे, लेकिन कुछ कुछ रखते थे, फिर भी अपना गुजारा करने लायक तो हो ही जाएगा, इतना ही है। तो शुरू शुरू में देवर पैस्टोरलिस्ट, जो कि अपनी गाय, भैंस, भेड़, बकरियों के साथ मूव करते थे, कैटल और शीप के साथ, अकॉर्डिंग टू सीजन्स उनको चरवाने लेकर जाना। चरवाना और पानी पिलाना अपने रियरिंग वाले एनिमल्स को इसलिए ज़रूरी होता है ताकि वो अच्छा प्रोड्यूस दे पाए, उनकी स्किन अच्छी रहे। अगर आपके पास शीप्स वगैरह हैं तो आपको वूल बहुत अच्छा प्राप्त होगा, और भैंस वगैरह अगर अच्छे से चल रही हैं तो दूध बहुत अच्छा प्राप्त होगा। When the grass in one place was exhausted, ये दूसरे एरिया मूव कर जाते थे। यानी कि कमी एक और पड़ रही थी देश में उस टाइम पर अलग अलग एरिया में, वेजिटेशन। वेजिटेशन क्या, बेसिकली छोटे लेवल पे मैं बात करूं तो ग्रासेस। एक एरिया जो है वो पूरा का पूरा अगर चरने के बाद बैरन लैंड बन जा रहा है, जहां पर फिर और कोई घास वगैरह आ नहीं रही है एक सीजन तक या कुछ टाइम तक, उसकी वजह से कुछ कुछ लोग जो थे, जो ये चरवाहक थे, जो एनिमल्स को चरवाने लेकर जाते थे, उनको अपने ये हर्डिंग और रियरिंग करे हुए एनिमल्स की संख्या कम करनी पड़ती थी। Again it was a loss for them. क्यों? भले ही आप इनका प्रोडक्ट बेच नहीं रहे हो, लेकिन फिर आपके खाने के लिए भी फिर इतना नहीं रह जाएगा ना। जब एनिमल्स के खाने के लिए कुछ नहीं है तो आपको एनिमल्स की संख्या कम करनी पड़ेगी। एनिमल की संख्या कम कर, करोगे तो आपके खाने के लिए कम होगा। जब आपके खाने के लिए कम होगा तो अल्टीमेटली आपको भी इस धंधे से, धंधा नहीं है या जो भी है ये, इस प्रोफेशन से दूर जाना पड़ेगा, इस एक्टिविटी से दूर जाना पड़ेगा और मेन स्ट्रीम सोसाइटी के अंदर मर्ज होकर कुछ ऐसा काम धंधा ढूंढना पड़ेगा जिससे आपकी फिक्स इनकम आ सके, फिर चाहे वो दिहाड़ी हो चाहे मजदूरी हो। तो कुछ कैटल हर्डर्स की अगर हम लोग बात करें कुछ कम्युनिटीज़ की, तो पंजाब हिल्स के अंदर आपको एक कम्युनिटी देखने को मिलती थी जिसका नाम था वन गुज्जर्स, पंजाब हिल्स के। आंध्र प्रदेश के अंदर लबादीस, ये कैटल हर्डर्स थे। कुल्लू मनाली आपने सुना होगा ना, तो ये कुल्लू की बात हो रही है। यहाँ पर जो शेपर्ड्स थे देवर गद्दीस। बकरवल्स कश्मीर के अंदर ये बकरियों को चरवाते थे। ठीक है, बाकी की चीज़ें हम देखते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। Thank you very much for discussion.